नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे चैनल शैक्षिक पटल पर। आशा है आप सभी अच्छे होंगे। मैं DrSunita Mishra. वीडियो को पूरी ज़रूर देखिएगा। आज हम बात करेंगे, आमतौर पर यह देखने में आता है कि तुलसी की माला या फिर रुद्राक्ष की माला से लोग जप करते हैं, मगर पीले रंग के मोती की माला से जाप करने से मन अशांत रहता है और दिमाग फोकस रहता है। पीले रंग की माला में आप मूंगे के मोती की माला जप सकते हैं। आप किसी भी माला से जप करें, लेकिन माला से जप करते समय इस बात का ध्यान रखें कि अपने हाथों में आप सही से पकड़ें। आपकी माला नाभि से नीचे न जाए, नाक के ऊपर भी माला नहीं रखनी चाहिए। इतना ही नहीं, माला को सीने से चिपका कर भी जाप नहीं करना चाहिए। यदि आप आँख खोल कर जाप कर रहे हैं तो आपको परमात्मा पर आंखें टिका कर रखनी चाहिए। आंख मूंद कर जाप कर रहे हैं तो आपको ध्यान रखना चाहिए परमात्मा की छवि आपकी आंखों में केंद्रित हो। जप करते समय भूल से भी माला को हाथों से नहीं गिनना चाहिए। इतना ही नहीं, आपको जमीन पर भी माला बिल्कुल नहीं रखनी है। माला से जप करने से पहले उसको शुद्ध करना जरूरी है। पहले गंगा जल छिड़क लें, माला को गंगा जल से अवश्य शुद्ध करें। जहां पर आपको बैठना हो वह स्थान भी शुद्ध हो। ज़्यादातर मालाओं में 108 मनके होते हैं, हालांकि कुछ मालाएं ऐसी होती हैं जिनमें 21 या 51 मनके पिरोए जाते हैं। आप जितनी बार माला से जप करना चाहते हैं उतने मनके वाली माला बाजार से खरीद सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें जब एक माला से आप किसी मंत्र का जाप कर रहे हैं तो दूसरे मंत्र का जाप उस माला से बिल्कुल ना करें। जप माला बहुत लोग करते हैं, लेकिन जप माला करने में क्या-क्या सावधानियां बरतनी चाहिए आज हम आपको यही बताएंगे। दूसरे की माला से जप कभी नहीं करना चाहिए। व्यक्ति को अपनी माला जप के लिए अलग रखनी चाहिए, दूसरे की माला पर जप नहीं करनी चाहिए। जप की माला पर जब एक ही मंत्र जपा जाता है तो उसमें उस देवता की प्राण प्रतिष्ठा हो जाती है और माला चैतन्य हो जाती है। फिर उस माला पर एक ही मंत्र का जप किया जाए तो धीरे-धीरे मंत्र की चैतन्य शक्ति साधक के शरीर में प्रवेश करने लगती है, तब वह माला साधक का कल्याण करने वाली हो जाती है। इसीलिए अपनी जपमाला ना तो किसी को दूसरे को देना चाहिए, ना ही किसी दूसरे की माला पर जप करना चाहिए। लेना देना तो क्या, दूसरों को अपनी कभी माला दिखानी भी नहीं चाहिए। माला की पवित्रता की जितनी ही रक्षा आप करेंगे उतनी ही पवित्रता आपके जीवन में आएगी। माला शब्द दो अक्षरों से बना है, माँ धन ला। माँ माने लक्ष्मी, प्रभा, शोभा और ज्ञान। ला माने जिसमें लीन रहे, इसीलिए लक्ष्मी, प्रभा, शोभा और ज्ञान जिसमें लीन रहते हैं वही है माला। साधना में जपमाला बहुत महत्वपूर्ण है। जब जप संख्या अधिक संख्या में करना हो तो जपमाला रखना अनिवार्य है। भगवान का स्मरण और नाम जप की गिनती करने के कारण साधक को इसे अपने प्राणों के समान प्रिय मानना चाहिए।
इसी से संबंधित एक कथा भी हम आपको सुनाएंगे। जप माला के साथ ये सब कार्य ना करें। माला लोगों को दिखाने की चीज नहीं है, बल्कि धन की भांति साधक को इसे गुप्त रखना चाहिए। माला की पवित्रता का पूरा ध्यान रखना चाहिए। जप माला को केवल जप की गिनती करने वाला साधन न समझकर उसका पूरा आदर करना चाहिए। अशुद्ध अवस्था में माला नहीं छूना चाहिए। बाएं हाथ से जप माला नहीं करना चाहिए। माला को पैर तक लटका कर नहीं रखना चाहिए। माला को जहाँ कहीं भी ऐसे ही नहीं रख देना चाहिए, या तो उसे जपमाली या किसी डिब्बी में रखकर शुद्ध स्थान में रखें। जप माला करते समय इन बातों का ध्यान रखें। जप के लिए माला को हृदय के सामने अनामिका उंगली पर रखकर अंगूठे से स्पर्श करते हुए मध्यमा उंगली से फेरना चाहिए। सुमेरु का उल्लंघन ना करें, तर्जनी उंगली न लगावें। सुमेरु के पास से माला को घुमाकर दूसरी बार जपें। जप करते समय माला ढकी हुई होनी चाहिए। जब तक एक माला पूरी ना हो बीच में नहीं बोलना चाहिए। दूसरों की ओर देखना नहीं चाहिए, इशारे नहीं करना चाहिए। यदि जप करते समय किसी कारण बीच में उठना पड़े तो माला पूरी करके उठे और दोबारा जप के लिए बैठना हो तो आचमन करके ही जप शुरू करें, और किसी कारण बस अचानक उठना हो तो फिर से शुरू करें। विभिन्न कामनाओं और देवताओं के अनुसार माला में भेद होता है। जप माला अनेक वस्तु की होती है, जैसे तुलसी, रुद्राक्ष, कमलगट्टा, स्फटिक, हल्दी, लाल चंदन, शंख, जीवक पुत्रक, मोती, मणि, रत्न, सुवर्ण, मूंगा, चांदी और कुशमूल। इन सभी के मणियों से माला तैयार की जाती है। इनमें वैष्णव के लिए तुलसी और स्मार्त, शैव और शाक्तों के लिए रुद्राक्ष की माला सर्वोत्तम मानी गई है। मनुष्य की जितनी कामना होती है उनके उतने ही मंत्र होते हैं और उतने ही देवता। आजकल लोग एक ही माला पर सभी देवताओं के मंत्र जप लेते हैं। यह माला की मर्यादा की अवहेलना है। विभिन्न देवताओं की अलग-अलग मालाएं होती हैं, जैसे लक्ष्मी की प्राप्ति के लिए किए जाने वाले मंत्र कमलगट्टे या लाल चंदन की माला पर, विष्णु, श्री कृष्ण या श्री राम के मंत्र तुलसी माला पर, शंकर, हनुमान, दुर्गा आदि के मंत्र रुद्राक्ष माला पर, माँ बगलामुखी का जप हल्दी की माला पर। जप माला बनाते या खरीदते समय इन बातों का ध्यान भी रखें। माला बनाते समय इस बात का ध्यान रखना कि एक चीज की माला में दूसरी चीज न लगाई जाए। माला के दाने छोटे बड़े ना हों। जप माला में 108 दाने होने चाहिए, कम या अधिक नहीं। विभिन्न कामनाओं या देवताओं के अनुसार भी मालाओं में भेद होता है। शांति कर्म में श्वेत, वशीकरण में लाल, अभिचार में कृष्ण और मोक्ष व ऐश्वर्य के लिए रेशमी सूत की माला अच्छी मानी जाती है। शास्त्रों में वर्ण के अनुसार माला पिरोने के लिए सूत का रंग चुना जाता था।
जैसे ब्राह्मण के लिए सफ़ेद रंग का सूत, क्षत्रिय के लिए लाल, वैश्य के लिए पीला और शूद्र के लिए कृष्ण वर्ग का सूत माला बनाने में प्रयोग करने का विधान है। सोने के तार में भी माला पिरोई जा सकती है। जप माला किसी भी चीज से नहीं बनानी चाहिए और चाहे जिस किसी भी प्रकार से उसे गूंथ लेना भी वर्जित है। जप माला से संबंधित एक कथा सुनिए। एक बार वृंदावन में दो संतों में लड़ाई हो गई। एक संत ने दूसरे के लिए कहा, इसने मेरा हीरा चुरा लिया है। दूसरे ने कहा, इन्होंने मेरा पारस चुरा लिया है। मामला अदालत में गया। दोनों ने अपनी अपनी बात कही। जज ने पूछा, तुमको हीरा कहाँ से मिला? पहले संत ने उत्तर दिया, हमको हमारे गुरु ने दिया था। जज ने पूछा, कहाँ रखते थे? संत ने कहा, अपने कंठ में बांध कर रखता था। तुलसी के मनके को वैष्णव संत हीरा कहते हैं। दूसरे संत से जज ने पूछा, तुमको पारस कहाँ से मिला? तो इस जो इसने चुरा लिया, भगवान के प्रसाद को संत पारस कहते हैं। दूसरे संत ने उत्तर दिया, मुझको मंदिर से रोज पारस मिला था, मिलता था, इसने बंद करा दिया। इस प्रकार संतों में भगवान का प्रसाद पारस और माला मणि मानी जाती है। जप माला में मणि, मनिया या दाना पिरोए जाने के कारण इसे मणि माला कहते हैं। पर आजकल लोग जप माला को लटकाए लटकाए फिरते हैं और जूठे हाथों से छू लेते हैं या फिर जेब में रख लेते हैं। यह सही नहीं है। जप की माला शुद्धता का बहुत ध्यान रखना चाहिए। पहली चीज़ की जिस माला से आप जप कर रहे हैं उसे अगर हमेशा पहन रहे हैं तो यह ध्यान रखें कि अशुद्ध जगहों पर ना जाएं, श्मशान में ना जाएं और कहीं ऐसी गंदी जगह ना जाएं जो अपवित्र हो। इसलिए माला की शुद्धता का बहुत ध्यान दें।
अगर आप शैक्षिक पटल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे और वीडियो को अंत तक ज़रूर देखा करें। वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, अपने बहुमूल्य सुझाव कमेंट बॉक्स में अवश्य दें। आपके सुझावों का, विचारों का हमें इंतज़ार रहता है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं, अपने दोस्तों, मित्रों, रिश्तेदारों में शेयर करें, उनसे सब्सक्राइब करवाएं। धन्यवाद, नमस्कार।